दोस्तों, शट्टिला एकादशी व्रत सभी एकादशी में बहुत ही खास मानी जाती है। धार्मिक ग्रंथों के अनुसार इस एकादशी व्रत से भगवान विश्णु प्रसन होते हैं। इसके अलावा शट्टिला एकादशी पर कुछ विशेश उपाय ऐसे हैं जिनको करके आपकी समस्याओं का अन्त हो सकता है। शास्त्रों के अनुसार हर वैशनव को एकादशी का व्रत जरूर करना चाहिए। एकादशी महिने में दो बार आती है। कृष्णपच और शुक्लपच अनुसार शट्टिला एकादशी सभी एकादशी तिथियों में सर्वशेश होती है। पद्मपुराण में वर्डित है कि हजारों वर्षों तक तपस्या और स्वर्णदान से भी ज्यादा पुन्य शट्टिला एकादशी का व्रत करने से मिलता है। इस दिन किसी पवित्र नदी में इसनान करने और काले तिलका दान करने से व्यक्ति को स्वर्ग लोग की प्राप्ती होती है और समस्त पापों से मुक्ती मिलती है। इस दिन कुछ विशेश उपाए करने से समस्त पापों से हमें मुक्ती मिल जाती है। साथी दुख, दुरभागी और दरिदर्ता भी दूर होती है। इसके साथ धनकी प्राप्ती के मार्ग में व्रद्धी होती है। ऐसे में हम आपको आज शक्तिला एकदशी के कुछ महा उपाए बताएंगे जिसे करने से आपके समस्त कस्टों का नाश होगा और जीवन में आने वाली सभी विग्न बाधाएं दूर हो जाएंगी। इस जानकारी के लिए वीडियो को लास तक देखिएगा वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और ज्यादा से ज्यादा शेयर करिएगा और हम अगर चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और अपने विचार हमें कमेंट बॉक्स में लिख क करके जरूर बताईएगा वैदिक पंचांग के अनुसार माग शुक्ल पच्छी की एकदशी तिथी के दिन शट्तिला एकदशी का व्रत रखा जाता है पंचांग के अनुसार ये व्रत इस बार 6 फरवरी 2024 दिन मंगलवार को रखा जाएगा एकदशी तिथी का प्रारब 5 परवरी को शाम 5 बच कर 24 मिनट पे होगा और ये तिती 6 फरवरी को शाम 4 बच कर 7 मिनट पे खतम होगी उद्या तिती का ध्यान रखते हुए ये वरत 6 फरवरी दिन मंगलवार को होगा दोस्तो इस दिन हम कुछ विशेश उपाय करके अपने जीवन में कई सकारात्मत की परेशानियों, दुख और कश्टों को दूर कर सकते हैं तो चलिए जानते हैं शट्टिला एकादशी से जुड़े हुए कुछ विशेश उपाये दोस्तों शट्टिला एकादशी के दिन वरत करके गंगा जल में तिल मिला कर भगवान सूरी को अर्गि देना चाहिए दूर हो जाती हैं शट्टिला एकादशी वरत के दिन इसनान दान का भी विशेश महतु है इसलिए इस विशेश दिन पर किसी जरुरत मन व्यक्ति को तिल का दान हमें अवश्य करना चाहिए ऐसा करने से सौ भागी की प्राप्ति होती है और अक्षय पुर्ने का आशिरवात मिलता है शट्टिला एकादशी के दिन तिल का दान करने के साथ ही साथ धन का गुप्त दान भी करना चाहिए इसलिए किसी जरुरत वन व्यक्ति को तिल के साथ उसमें कुछ सिक्के डाल कर गुप्त दान करें ऐसा करने से भागी का साथ मिलता है और जीवन में सफलताएं प्राप्त होती है दोस्तों शास्त्रों में बताया गया है कि शत्तिला एकादशी व्रत के दिन भोजन में तिल का विशेश प्रकार से प्रियोग करना चाहिए ऐसा करने से स्वास्त पर विशेश प्रभाव पढ़ता है और आरोगिता का आशिर्वाद मिलता है एकादशी व्रत के दिन कुंडली में उत्पन हो रहे ग्रहों के दुश प्रभाव को रोकने के लिए तरपढ़ और उसके साथ दान जरूर करना चाहिए ऐसा करने से शनी, राहुकेतु और पित्र दोश दूर हो जाते हैं और जीवन में सुख और सम्रद्धी आती है दोस्तों अगर आप अपनी नौकरी में अच्छी आमदनी प्राप्ट करना चाहते हैं तो इस दिन विश्णु भगवान के मंत्र का 21 बार जाप करें मंत्र है ओम माधवाए नमहा साथ ही विश्णु भगवान को पिसे हुए तिल में शक्कर और थोड़ा सा घी मिला करके भोग लगाएं भोग लगाने के बाद थोड़ा सा प्रसाद स्वयम भी ग्रहड कर लें ऐसा करने से आपको जल्दी ही नौकरी में अच्छी आमदनी मिलने लगेगी और साथ ही नौकरी में आपकी तरकी भी होगी अगर आपकी शादी जल्दी ही होने वाली है और आपका अपना रूप सौंदर्य बनाए रखना चाहते हैं आप आप चाहते हैं कि आप सुन्दर दिखें तो इस दिन आपको इसनान से पहले शरीर पर तिल का उप्टर लगाना चाहिए और उसके 20 मिनिट के बाद पानी में थोड़े से तिल मिलाकर भगवान विश्नु का ध्यान करते हुए इसनान करना चाहिए ऐसा करने से शादी में आपका रूप निखर के आएगा जीवन साथी के साथ अपने संबंदों को यदि बहतर रखना चाहते हैं तो इस दिन भगवान विश्नु को तिल मिलेवे पंचामरत का भोग लगाएं साथी उन्हें एकाक्षी नारेल अर्पित करें ऐसा करने से जीवन साथी के साथ आपके संबंद बहतर बने रहेंगे अगर आपके बच्चों का मन पढ़ाई में नहीं लग रहा है और वो इधर उधर की चीजों पे ध्यान दे रहे हैं तो इस दिन विश्नु मंदिर में पीले रंग के कपड़े का दान करें साथ ही अपने बच्चे को एक विद्या यंत्र पहनाएं ऐसा करने से आपके बच्चे का मन इधर उधर की चीजों से हटकर पढ़ाई में लगने लगेगा आप जो विद्या यंत्र अपने बच्चे को पहनाए उसको पहले विश्णु भगवान के चर्णों में इस पर्ष करे उसके बश्चात पहनाए अगर आप अपने पूरे परिवार के स्वास्त को बेहतर बनाए रखना चाहते हैं तो इस दिन आपको भगवान विश्णु के आगे तिल मिश्च थोड़ा सा जल रखना चाहिए और भगवान की विदिपूर्वक पूजा करनी चाहिए पूजा के बाद भगवान के आगे रखे उस तिल मिश्च जल को घर के सब सदस्यों में प्रसाथ के रूप में बाट देना चाहिए ऐसा करने से आपके पूरे परिवार का स्वास्त बेहतर बना रहेगा अगर आप अपने धन धानने में विशेश रूप से व्रधी करना चाहते हैं तो इस दिन मंदिर में तिल का दान करें साथ ही विश्च भगवान की घी की दीपक से आरती करें ऐसा करने से आपके धन धानने में विशेश रूप से व्रधी होगी अगर आप अपनी हर मनो कामना को पूरा करना चाहते हैं तो इस दिन तिल और गुड के ग्यारा लड्डू बना करके मंदिर में दान करें साथ ही विश्णु जी के मंत्र का 108 वार जब करें मंत्र है ओम नमो भगवते ना रायनाई ऐसा करने से आपकी हर मनो कामना पूरी होगी अगर आप अपने संतान के वैवाहिक जीवन में खुशियां देखना चाहते हैं तो इस दिन आपको भगवान विश्णु की धूब दीब से पूजा करनी चाहिए साथ ही उन्हें तिल और उड़त दाल का भोग लगाना चाहिए ऐसा करने से आपकी संतान के वैवाहिक जीवन में खुशियां बनी रहेंगी अगर आप जीवन में वैवों की प्राप्ति करना चाहते हैं तो इस दिन आपको एक मिट्टी के बरतन में तिल भरकर ब्रामणों को दान करना चाहिए साथ ही उनका आशिरवात प्राप्त करना चाहिए ऐसा करने से आपको जीवन में वैवों की प्राप्ति होगी शर्तिला एक अदशी के दिन ब्रामणों को भोजन कराना बेहदी शुब माना जाता है इससे व्यापार फलता पूलता है और ब्रामणों को भोजन कराने के बाद उन्हें दक्षिरा जरूर देनी चाहिए परिवार में खुशाली के लिए इस दिन पीले फूलों की माला बना करके भगवान विशनों को चढ़ाएं इसके साथ ही उन्हें चंदन का तिलक लगाएं साथ ही तुलसी दल के साथ भोग लगाएं दोस्तों इस दिन आप अगर अपने जीवन में सफलता प्राप्त करना चाहते हैं तो सूर्यदर से पहले इसनान करके साफ वस्तर धारण करें और तुलसी के पौधे में थोड़े से तिल चढ़ाएं ऐसा करने से सफलता के मार्ग में आने वाली सभी विग्न बाधाएं दूर हो जाती हैं और लक्ष की प्राप्ती होती है दोस्तों अगर आप मन चाहत जीवन साथी पाना चाहते हैं तो इसके लिए इस दिन श्री हरी भगवान विश्नु की विदिवत पूजा करें और पंचामरत का इसनान कराएं ऐसा करने से रिलेशन्शिप में आ रही सभी बाधाएं दूर हो जाती हैं और मन चाहे जीवन साथी की प्राप्ती होती है दोस्तों यदि आप सालों से सरकारी नौकरी की तयारी कर रहे हैं लेकिन परिक्षा में सफल नहीं हो पा रहे हैं तो इसके लिए इस दिन आपको एक खास उपाय करना है इस उपाय से आपको सरकारी नौकरी जल से जल मिल जाएगी दोस्तों आपको करना ये है कि इस दिन तुलसी के पत्ते ले ले और उन पर हल्दी लगाए जी हाँ थोड़े से तुलसी पत्ते ले करके आपको उन पर हल्दी लगानी है और उसको फिर भगवान विश्णू को अर्पित कर देना है ऐसा करने से आपको जल से जल सरकारी नौकरी में सफलता प्राप्त होगी तो दोस्तों ये थे कुछ महाउपाए जो आप शट्टिला एकादशी के दिन करके अपने जीवन की समस्याओं को दूर कर सकते हैं साथ ही अपने जीवन में सुख और सब्रधिला सकते हैं भगवान विश्णू की क्रपा प्राप्त कर सकते हैं भगवान भोले नात की क्रपा आप सब परवनीर है तो मिलते हैं अगली नई वीडियो के साथ तब तक के लिए रादे रादे